Hello traders, welcome to my channel price action matter. दोस्तों अभी हम लोग देखेंगे एक स्क्रीनर के बारे में, ठीक है। एंड आपको ये स्क्रीनर काफ़ी फ़ायदा देने वाला है, क्योंकि दोस्तों आपने देखा होगा कि swing trading में कई बार आप स्टॉक लेते हो एंड उसके बाद में क्या होता है कि पंद्रह बीस दिन एक महीना वेट करना पड़ जाता है एंड उसके बाद भी आप देखोगे तो उतने अप टू मार्क आपके रिटर्न्स नहीं मिलते हैं एंड कई बार आपका पैसा फंस जाता है एंड कई बार आप फ्रस्ट्रेटेड होकर exit हो जाते हो एंड कई बार लॉस में भी बुक करना पड़ता है। तो दोस्तों इन सारी चीज़ों को कैसे टैकल कर सकते हैं हम लोग, तो उसको उसी के से रिलेटेड मैंने आपके लिए एक ये वीडियो बनाया था। आप ये देखोगे R S I and moving average strategy, ठीक है। तो इस स्ट्रैटेजी को को ही देखते हुए हम लोगों ने एक स्क्रीनर बनाया है, ठीक है। एंड आप यहाँ पे देखोगे कई सारे स्क्रीनर्स बने हुए हैं ऑलरेडी, बट दोस्तों देखो मेरा ऐसा मानना है कि स्क्रीनर तो बहुत सारे, बट आपको भी थोड़ा सा उसको डेप्थ में समझना आना चाहिए कि वो चीज़ कैसे काम कर रही है, क्या उसके प्रोज एंड कॉन्स है। तो वो आपको सारी चीज़ें मैं वीडियो के लास्ट तक बताऊंगा, तो आप उस चीज़ों को लास्ट तक देखिएगा। एंड प्लीज़ वीडियो को ज़रूर से लाइक कर लीजिए एंड चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, उससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। एंड वीडियो में लाइक एंड कमेंट्स करेंगे तो थोड़ा सा आ, मेरी हेल्प भी हो जाती है एंड यूट्यूब की एल्गोरिदम में वीडियो सही बैठता है एंड वीडियो को वो आगे पुश करता है। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग इतना कर सकते हैं। एंड जिसको भी swing trading सीखना है, ठीक है, जिनके, तो आप ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको मतलब कि बेस्ट कंटेंट हम लोग प्रोवाइड करते हैं। एंड दोस्तों कोई भी किसी तरीके का आपको कोर्स नहीं है, ठीक है, ना ही कोई हमारा ग्रुप है। आप आप सिंपली यहाँ पे आइए, डेली एनालिसिस देखिए एंड आपको काफ़ी इंप्रूवमेंट लगेगा, ठीक है। एंड देखिए स्ट्रैटेजीज़ जो होती हैं, अब कहा यही जाता है कि एक दो स्ट्रैटेजीज़ आप मास्टर कर लो एंड वही आपके लिए बेस्ट है। एंड डेफिनेटली ये मतलब ये सही बात है, बट आप देखोगे मार्केट में कई सारे फेजेस होते हैं, कभी मार्केट अप ट्रेंडिंग होता है, कभी कंसोलिडेट करता है, कभी डाउन ट्रेंड में जाता है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो हर आ, किस सिचुएशन में हमें किस तरीके से देखना है, क्या हमें वहाँ पे स्ट्रैटेजी लगा सकते हैं, ठीक है, तो वो सारी चीज़ों को समझना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वही इसी वजह से हम लोग डिफरेंट टाइम पे डिफरेंट स्ट्रैटेजीज़ लेके आते हैं एंड और भी स्ट्रैटेजीज़ मैंने बनाई हुई हैं, तो वो भी आप देख सकते हो। एंड दोस्तों अब बिना किसी देरी के अब हम लोग अपने पॉइंट पे आते हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे चार्टिंग का प्लेटफॉर्म खोलेंगे। आप यहाँ पे देखोगे चार्टिंग डॉट कॉम हमारे सामने खुला हुआ है एंड यहाँ पे आप अपना खुद का भी एक स्कैन क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। बट मैंने आप लोगों के लिए भी बना के रखा हुआ है स्कैन। एंड यहाँ पे देखोगे ये आप मेरा डैशबोर्ड है यहाँ पे, तो सॉरी, तो यहाँ पे देखोगे दोस्तों ट्वेंटी वन डे ब्रेकआउट ये हमारी स्ट्रैटेजी है। एंड आप सोच रहे होगे कि ट्वेंटी वन डे ही क्यों, तो देखो वन मंथ में आपको जो है ना, आप वन मंथ में आप अगर ट्रेडिंग डेज कितने होते हैं, ऑलमोस्ट ट्वेंटी या ट्वेंटी वन, तो हम लोगों ने यहाँ पे ट्वेंटी वन को ही सेलेक्ट किया है, ठीक है। तो उसका जब ब्रेकआउट होता है तो जनरली देखा गया है प्राइस एक्शन में जब भी आप चार्ट को देखोगे कि ट्वेंटी वन डे बाद अगर कोई स्टॉक में ब्रेकआउट आता है तो वहाँ पे एक अच्छा खासा momentum आ जाता है, मतलब कि फाइव टू टेन परसेंट के रिटर्न आपको ईजिली मिल सकते हैं, ठीक है। एंड अगर थोड़ा सा सही जगह पे आप लेते हो या फिर मूविंग एवरेज के आसपास कहीं मिल जाता है तो वो रिटर्न फिर टेन टू फिफ्टीन परसेंट भी हो जाता है। अभी सारी चीज़ें मैं बताऊंगा, अभी लास्ट तक देखना, क्योंकि देखो स्क्रीनर में यहाँ पे आप रन करोगे तो आपको कई सारे स्टॉक मिल जाएंगे, बट आपको कौन से स्टॉक सेलेक्ट करने वो सब भी मैं बताऊँगा। तो देखो यहाँ पे पहले थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या है, पहला जो हमारा कंडीशन है वो हमें ये जो भी हमारा प्राइस है, ठीक है, ट्वेंटी वन डेज से वो मतलब कि लोअर साइड में हो, उसके बाद में यहाँ पे जो भी हमारा अगला कैंडल बनेगा वो ट्वेंटी वन डेज़ के हाई में बनेगा, ठीक है। तो वो ये कंडीशन को डिफाइन कर रहा है। एंड उसके बाद में यहाँ पे आप देखोगे जो हमारा आर एस आई है वो भी मैंने सिक्सटी के ऊपर रखा है, ठीक है। तो आर एस आई को सिक्सटी के ऊपर जब हम लोग रखेंगे तो हमें एक अच्छे स्टॉक मिलेंगे जिसमें momentum स्ट्रॉन्ग रहेगा, क्योंकि आपको पता है आर एस आई क्या है, momentum इंडिकेटर है। एंड यहाँ पे हम लोगों को मोमेंट कैप्चर करना है, ठीक है। यहाँ पे हम ज़्यादा वेट भी नहीं करेंगे, almost ten to eight days में ही हमारे टारगेट्स हमें मिल जाएंगे। एंड समटाइम्स आप देखोगे कि तीन से चार दिन में ही आपको फाइव टू टेन परसेंट का रिटर्न मिल गया, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों ये स्ट्रेटजी थोड़ी अच्छी होने वाली है। एंड यहाँ पे देखोगे अगर आपको आ, लगता है तो आप यहाँ से इसको ऑफ भी कर सकते हो, तो थोड़े STOCKS आपके और बढ़ जाएंगे। बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप आर एस आई सिक्सटीन वाले को ही लो। एंड जो मैंने ये जो स्ट्रैटेजी बनाई थी दोस्तों, इसको जाके ज़रूर देखना, इसका मैं लिंक आपको प्रोवाइड कर दूँगा, है, ठीक है। तो इसको जब आप देखोगे ना तब आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आएंगी। यहाँ पे मैंने आपको बाकायदा बैक टेस्ट करके दिखाया हुआ है कि कैसे हमारा क्या अप्रोच होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे वीडियो मैं थोड़ी शॉर्ट रखूँगा। एंड अब देखो यहाँ से अब हम लोग जल्दी जल्दी स्टडी करते हैं। देखो यहाँ पे सेगमेंट्स है, यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। आप जैसे मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि फ्यूचर्स एंड इधर निफ्टी वाले जो ये हैं इसमें ही आप करो, क्योंकि कुछ ऐसे STOCKS होते हैं जहाँ पे वॉल्यूम्स बहुत कम होते हैं। एंड you know कि वॉल्यूम्स एंड लिक्विडिटी का काफ़ी ज़्यादा खेल है, अगर वहाँ पे वॉल्यूम्स एंड लिक्विडिटी नहीं है तो उस स्टॉक को ईजिली मैनिपुलेट किया जा सकता है। इसीलिए दोस्तों आप जो है अच्छे STOCKS में ही काम करिए, ठीक है। गुड क्वालिटी ऑफ स्टॉक में काम करेंगे तो वहाँ पे बेटर है, वहाँ पे प्राइस में मैनिपुलेशन नहीं होता है। एंड आपको जो है क्या कहते हैं ना कि प्राइस एक्शन वहाँ पे फॉलो होगा तो आप सीखोगे भी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखो जैसे हम लोगों ने यहाँ पे स्कैन को रन किया है एंड उसके बाद में ये कुछ स्टॉक आया। तो पहला जैसे मान लीजिए हम लोगों ने यहाँ पे देखा I D F C limited, ठीक है। तो इसको भी अभी हम लोग यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पे हम लोग जाएंगे and I D F C limited को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि इस स्टॉक को हमें चूज़ करना चाहिए कि नहीं चूज़ करना चाहिए। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख पा रहे होगे कि स्टॉक में आ, ये जो ग्रीन कैंडल है, ठीक है, ये वाला जो ग्रीन कैंडल है इसके पीछे की ट्वेंटी वन कैंडल्स यहाँ पे आ, पीछे हैं एंड उसको ये ब्रेकआउट करके ऊपर आया, ठीक है। तो ये twenty day twenty one day बाद यहाँ पे ये एक इसने ब्रेकआउट किया है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये एक अच्छा यहाँ पे सिग्नल है। दूसरी चीज़ दोस्तों यहाँ पे क्या नोटिस करनी, आर एस आई सिक्सटी के ऊपर आ चुका है, यहाँ पे लिंक आ रहा है, वो वीडियो भी देख लेना, ठीक है। एंड देखोगे यहाँ पे टू हंड्रेड ई एम ए भी क्लोज पास में ही है, तो ये और भी अच्छा सिग्नल है, यहाँ से एक बड़े मूव आ सकते हैं। एंड देखोगे आप, देखो कई बार टू हंड्रेड के पास में होगा या नहीं भी होगा, बट ट्वेंटी के पास में ही होना चाहिए। देखो यहाँ से ट्वेंटी के भी पास में ही है ये। तो अब आपको क्या आपका ट्रेडिंग प्लान हो सकता है, आप यहाँ पे जैसे ही इस कैंडल का कल हाई ब्रेक होता है आप वहाँ पे एक एंट्री ले सकते हो एंड अपने स्टॉप लॉसेज ट्वेंटी ई एम ए के नीचे रखोगे, ठीक है।
एंड इधर पे या फिर आप लास्ट जो इसके लास्ट वाला कैंडल है, इस कैंडल के प्रीवियस कैंडल उसके नीचे आप अपना स्टॉप लॉसेज रख सकते हो, ठीक है। मैंने तीन कंडीशन बताई है, आप उसको देख लेना। कोई डाउट हो तो प्लीज़ मुझसे पूछ लेना एंड वीडियो को लाइक कर लेना, कमेंट में बताना मुझे। अब देखो यहाँ पे टारगेट कैसे रखने हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे जो भी आपको रेसिस्टेंस दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग भी आप रख सकते हो या फिर अपने रिस्क रिवॉर्ड के अकॉर्डिंग रख सकते हो। रिस्क रिवॉर्ड आपको मिनिमम वन पॉइंट फाइव तक लेना है या फिर two one is to two का आप ले सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप करोगे तो देखना अपने दस ट्रेड को आप प्लानिंग करना एंड देखना कितने अच्छे आपको यहाँ पे प्रॉफिट्स हो जाएंगे। एंड uh, सबसे बेस्ट पार्ट यही है कि आपको कम टाइम में ही आपको एक मोमेंट कैप्चर हो जाएगा, ठीक है। एंड अभी हम लोग अगले स्टॉक को देखेंगे। अगला स्टॉक हमारा है एच डी एफ सी, ठीक है, H D F C bank. तो यहाँ पे भी हम लोग क्या करने वाले हैं, देखो एच डी एफ सी को भी सर्च कर लेते हैं। दोस्तों इस पार्ट को प्लीज़ मत स्किप करना, ठीक है। आपको यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊंगा, ठीक है, जो क्योंकि देखिए सब लोग स्क्रीनर वाला वीडियो बना देते हैं बट थोड़ा सा बेसिक्स भी समझना चाहिए ना। अब जैसे आप देखो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि यहाँ से इधर पे इस लेवल का ब्रेकआउट हुआ, ठीक है, ये इस वाले कैंडल पे ब्रेकआउट हुआ एंड इसी कैंडल से ही ये वाला जो हमारा स्क्रीनर है, ठीक है, ये एच डी एफ सी को सजेस्ट करने लगेगा, ठीक है। एंड अगला कैंडल भी जैसे इसके ऊपर क्लोजिंग देगा तो वो फिर से सजेस्ट करेगा, क्योंकि अब वो प्रीवियस की इक्कीस कैंडल के ऊपर ही प्राइस है ना। एंड जैसे ये कैंडल बनेगा तो भी वो सजेस्ट करेगा, यहाँ बनेगा तो भी वो सजेस्ट करेगा। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों ये अभी क्या है, अभी दो दिन यहाँ पे मतलब लीफ पड़ चुकी है, इस वजह से क्या है ना स्टॉक थोड़ा आगे निकल गया है। आप कहोगे कि ये तो इतना ऊपर आ गया, अब ये क्यों बता रहा है, ऐसा नहीं है, ठीक है। आप जब इसको रेगुलर यूज़ करोगे तो जब यहाँ से पहला जो ब्रेकआउट होगा वो वहीं पर ही आपको ये स्टॉक बताएगा, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, ऐसे कन्फ्यूज़न मत करना। एंड देखोगे यहाँ पे आर एस आई हमारा सिक्सटी के अप्रॉक्स था, अगर इस कैंडल पे हमें स्क्रीनर यूज़ किया होता तो यहाँ पे हमें ये सजेस्ट करता है। एंड यहाँ पे अगर हम अपनी एंट्री बनाते हैं, क्योंकि देखो ट्वेंटी के आसपास है, तो डेफिनेटली यहाँ पे एक हमें अच्छा मोमेंट कैप्चर हो जाता है। बट अभी क्या है, प्राइस ऊपर निकल चुका है, तो आप गैम्बलर हो नहीं, आपको भी पता है back to back green candle बन रहा है, तो यहाँ पे कुड भी पॉसिबल एक करेक्शन आ जाए एंड फिर ये स्टॉक ऊपर जाए, तो अब यहाँ पे करेक्शन का वेट करना है, ठीक है। तो ऐसे आपको अप्रोच रखनी है। एंड एक स्टॉक को हम लोग और स्टडी करेंगे क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, तो वो स्टॉक है जैसे बजाज फिनसर्व का है, ठीक है। तो बजाज फिनसर्व में हमें क्या दिखाई दे रहा है, ठीक है, बजाज फिनसर्व में हम लोग यहाँ पे देखो फिनसर्व को खोल लेते हैं एंड you can see कि यहाँ पे भी देखोगे अभी ये कैंडल है लेटेस्ट वाला, तो यहाँ पे इसने सजेस्ट किया है, ये ब्रेकआउट हुआ है। बट जब आप, आप पिछले तीन चार दिन पहले भी अगर इसको सर्च करते तो भी बजाज फिनसर्व का स्टॉक दिखाता जब ये वाला ग्रीन कैंडल बना है, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे अगर इस वाले मैं लेवल को मार्क कर लूँ तो आप देखोगे ये ग्रीन कैंडल ने भी एक ब्रेकआउट दिया है। एंड इधर पे पिछले अगर आप काउंट करोगे ना तो ट्वेंटी वन डेज से ज़्यादा यहाँ पे कैंडल्स बन गई हैं। तो यहाँ पे आपको देखो जैसे यहाँ पे अगर आप मान लो इस कैंडल पे एंट्री लेते तो भी कहीं ना कहीं आप अभी कुछ ना कुछ प्रॉफिट में हो रहे होते, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। यहाँ पे देखोगे इस कैंडल में भी आर एस आई अभी बहुत ओवरबॉट नहीं हुआ है, तो आप यहाँ पे भी एक एंट्री ले सकते हो। एंड इसके लिए आपको अपने बस इस स्ट्रैटेजी में एक ही मुझे कमी लगती है कि आपको स्टॉप लॉस के प्रति बहुत ज़्यादा ही एकदम वो होना चाहिए स्ट्रिक्ट, ठीक है। क्योंकि इसमें क्योंकि हम लोग ऊपर हैं, टाइम फ्रेम में मतलब प्राइस थोड़ा भाग चुका है तो वहाँ पे करेक्शन बड़ी भी हो सकती है। इसलिए ये चीज़ हमेशा याद रखना दोस्तों, आपका जो सबसे अच्छा फ्रेंड है वो है स्टॉप लॉस, ठीक है। एंड यहाँ पे देखोगे उतने अच्छे रिस्क रिवॉर्ड नहीं मिल रहे हैं तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हो। ज़रूरी नहीं कि सारे ट्रेड में घुसना है, जब जब आप रेगुलर यूज़ करोगे तब आपको सही टाइम पे स्टॉक मिल जाएगा। अभी ऑलरेडी दो तीन दिन लेट हो चुका है। एंड एक स्टॉक और देख लेते हैं, कोरोमंडल, ठीक है। तो इसको एक बार देख लेते हैं एंड फिर मैं यहाँ से वीडियो बंद कर दूंगा। कैसा लग रहा है वीडियो ये आप ज़रूर मुझे बताइएगा, ठीक है। एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि आने वाले टाइम में बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें लाने वाले हैं दोस्तों। एंड सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट ही लाने का मैं ट्राई करूँगा। अब देखोगे जैसे कोरोमंडल है, ठीक है, तो इसमें भी कहीं ना कहीं जब ये वाला कैंडल बना होगा तो हमारे स्क्रीनर ने इस चीज़ को डिटेक्ट कर लिया होगा। बट अब क्योंकि हर कैंडल ऊपर ही ऊपर बनती जा रही है तो वो हर दिन आपको यहाँ पे दिखाता ही जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। एंड यहाँ पे देखोगे अभी क्या है, थोड़ा सा प्राइस ऊपर जा चुका है तो यहाँ पे हम एंट्री नहीं बनाएंगे, एक बार इसको पुल बैक होगा उसके बाद ही हम देखेंगे, ठीक है। बट अगर स्टिल आपको लगता है कि यहाँ से एंट्री बनानी चाहिए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप जैसे ही इस कैंडल का हाई ब्रेक हो आप यहाँ पे अपनी एंट्री ले सकते हो। एंड इसकी प्रीवियस कैंडल के नीचे स्टॉप लॉस रखेंगे and minimum one is to one point five या फिर वन इस टू टू का टारगेट यहाँ से प्लान कर लेंगे। तो इस तरीके से आप अपनी अप्रोच रख सकते हो। देखो प्राइस को अगर ऊपर जाना होगा तो वो वो फिर ना आपको यहाँ इस कैंडल के बाद भी ऊपर वो धीरे धीरे जा ही सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों मार्केट चलती है। एंड आप अगर आप सही में ट्रेडिंग कर पा रहे हो, देखो बहुत ही बेसिक सी चीज़ है कि आप किसी भी कैंडल को पकड़ के आप उसके नीचे लो स्टॉप लॉस लगाओ एंड उसके ऊपर आप उस हिसाब से टारगेट लगा लो तो भी आप सक्सेस रेट आपका बढ़ेगा। बट थोड़ा सा दोस्तों अगर आप सही अपना जो भी आपने प्राइस एक्शन सीखा है, ठीक है, एंड सपोर्ट के पास में बाय कर रहे हो तो वहाँ पे आपके चांसेस और भी ज़्यादा हाई हो जाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा पॉइंट है। एंड दोस्तों चलिए मिलते हैं फिर नए वीडियो में। आई होप आपको यहाँ पे काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। एंड दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, take care.